बिस्मिल्लाह वह्मान वहीम उमीद करती हूँ आप लोग सब हर्यों से होंगे आज मैं बहुत ही मज़ेदार फ्रूट चाट की रेसीपी लेकर आई हूँ यह जो है मैं चेंज स्ट्राइल में बनाके त्यार करूंगी तो चलते हैं रेसीपी की तरफ रेसीपी को एंड तक द करूंगी बिल्कुन नॉर्मल और बारी जो है मैंने कि कर्टिंग कर लिए एक एपल लिया है और उसके मैंने चोटीचोटी कर लिए इसी तरह मैंने स्ट्रावभेरी की बी चोटीचोटी कर लिए वह भी मैंसमें कर दूगी साथ-ए-साथ-ए-साथ-जो-चैयले लिए हैं उसकी भी मैंने गोल गोल कटिंग कर लिया है वो भी मैं इसमें एड़ करूँगी तो इसे आपके पास जो भी मौजूद हो आप एड़ कर सकते हैं एक बॉल में जो है मैंने एक स्पॉन पानी लिया है उसमें वन स्पॉन इसमें मैंने टैंक एड़ किया है यह जो है यह पाइ किनू लिए हैं इसके इंदर दो की करूंगी और जो है सकेereal म Hail जो है दाने गल देने हैं, वह आट नहीं करने हैं सिर्फ इसका जूस से हो जाता है लेकिन ये हाथ से बिल्कुल अराम से निकल जाता है जूस इसी तरह जो है मैं दूसरा भी जूस निकाल लूँगी फ्रूट चार्ड में कीनों का जूस बहुत मज़ेदार सा लगता है जब से मैंने ये जूस डाला है स्टार्ट किया है तब से यह बहुत मज़िदार सा बनके रैडी होता है यह कभी भी नहीं बश्टा इसमें अब जो है इसमें थोड़ी सी चुटकी जितना जो है इसमें नमक आइट करूंगी नमक आप अपने हस्बेशाय का भी आइट कर सकते लेकिन इसमें सिर्फ थोड़ा सा नमक दलता है सि सिर्फ टेश के लिए बस और थोड़ा सा ही जो है इसमें मैं चाट मसाला एट करूंगी सिर्फ थोड़ा सा हाफ स्पूंज इतना जो है इसमें चीनी आइट किये स्टारेश की वज़ा से जो है मेरी वीडियो स्किप हो गई थी माज़र चाती हूं एपल का जूस आइट अब मैं इसमें पाइन एपल का पूरे जूस आइट कर दूंगी और साथ ही साथ जो है कीनू का जूस भी इसमें मैं आइट कर दूंगी और अब मैं इसमें अच्छी तरह से जो है वह मिक्स कर लोंगी अच्छी तरह से मिक्स करके मैं इसे तक्रीबन एक घंटे कली फ्रीजर में रख दूंगी ठंडा ठंडा बहुत मज़दार सा लगता है और फिर जो है इसे अफ़तारी मैं से सर्फ करूंगी यह बहुत मज़दार स्फी रेसीपी आप इसे लाजमी ट्राय कीजेगा और इस अच्छी बहुत मज़दार सा लगता है